भारत रत्न बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती दिनांक 14 अप्रैल 2023 के अवसर पर प्रतिवर्ष की भांति जिला स्तरीय एवं राज्य स्तरीय अम्बेडकर महिला कल्याण पुरस्कार 2023 जो है वो प्रदान किए जाने हैं। ये राजस्थान सरकार का सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग जो है वो ये पुरस्कार प्रदान करेगा। तो अब इस हम वीडियो के अंदर पहले जिला स्तर पर किस प्रकार आवेदन करना है और कौन पात्र व्यक्ति है या कौन सी संस्था पात्र है, साथ में राज्य स्तर पर कौन व्यक्ति या कौन सी संस्था पात्र है और क्या प्रक्रिया रहने वाली है उसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। सभी का Skilled Youth Gurukul के इस एपिसोड में स्वागत है। डियर एसवाईजियंस, वीडियो की थीम हम लोग जान चुके हैं, अब हम वीडियो को डिटेल में डिस्कस करेंगे। पहले हम जिला स्तरीय जो आवेदन है और कौन पात्र व्यक्ति है या कौन संस्था पात्र है उसके बारे में, उसके बाद हम राज्य स्तर पर यह पुरस्कार किस संस्था को या व्यक्ति को दिया जाएगा उसकी योग्यता एवं पात्रता की जो अपडेट है वो देखने वाले हैं। पहले हम जिला स्तरीय अंबेडकर महिला कल्याण पुरस्कार के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। ये राजस्थान के सभी जिलों में दिया जाना है। इसमें ये पॉइंट नंबर टू में जिला स्तरीय अम्बेडकर महिला कल्याण पुरस्कार और इसकी क्षेत्र एवं पात्रता के बारे में उल्लेख किया गया है। पहला, ये केवल और केवल महिला को ही दिया जाएगा जो कि उस जिले की मूल निवासी हो, मतलब पुरुष अप्लाई नहीं कर सकता, या फिर कोई ऑर्गेनाइजेशन जैसे कोई एनजीओ हुआ जो कि राजस्थान में रजिस्टर्ड हो उसको दिया जाएगा। दूसरा, उपखंड मजिस्ट्रेट जो है उसके द्वारा उत्तम चरित्र एवं प्रतिष्ठा का प्रमाण पत्र लेना होगा, जो कि या तो महिला अप्लाई कर रही है उसके संदर्भ में या संस्था के संदर्भ में भी हो सकता है। तीसरा, संस्था जो है या फिर जो महिला है वो कम से कम चार साल से रजिस्टर्ड होकर, अब ये रजिस्ट्रेशन जो है वो बेसिकली संस्था के संदर्भ में है, पंजीकृत होकर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजातियों एस सी एस टी की महिलाओं के उत्थान हेतु कार्यरत रही हो, मतलब ये महिला को दिया जाएगा और ऐसी महिलाओं को दिया जाएगा जो केवल महिलाओं का ही उत्थान कर रही हो या महिला विकास के लिए कार्यरत हो। अब उस महिला का एस सी एस टी होना जरूरी नहीं है। चौथा, महिला उत्थान के क्षेत्रों में भारत सरकार अथवा राज्य सरकार द्वारा संचालित योजनाओं का लाभ लक्षित वर्ग तक पहुंचाने में संस्थान अथवा महिला का उल्लेखनीय योगदान रहा हो। तो जो Government of Rajasthan या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एस सी एस टी के लिए जो स्कीम्स है उनका महिला उत्थान के क्षेत्र में जो है पहुंचाना है और उनकी समझ रखना और उनका लक्षित वर्ग तक समाज, जो लक्षित वर्ग है उसको पहुंचाया गया हो। पांचवा, संस्था जो है या फिर जो महिला है वो समाज से फंड लेकर या फिर अगर वो खुद इतनी रिसोर्सफुल है तो अपने खुद के रिसोर्सेज से वंचित वर्ग के लिए कार्य कर रही हो। तो ये जिला स्तरीय अम्बेडकर महिला कल्याण पुरस्कार जो कि राजस्थान के सभी जिलों में दिया जाएगा उसकी बेसिक डिटेल्स है। अब हम जानेंगे राज्य स्तर पर कौन अप्लाई कर सकता है। राज्य स्तरीय अम्बेडकर महिला कल्याण पुरस्कार 2023, पहला, और राजस्थान की मूल निवासी हो। I think ये वापस महिला के लिए ही है। दूसरा, या फिर जो एनजीओ है या संस्था है वो राजस्थान में रजिस्टर्ड हो। दूसरा, जो जिला कलेक्टर है उसके द्वारा उस महिला को उत्तम चरित्र एवं प्रतिष्ठा का प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा, जो कि जिला कलेक्टर बनाकर देगा। तीसरा, जो एनजीओ है या ऑर्गेनाइजेशन है या इंस्टीट्यूट है या संस्था है वो, या फिर महिला जो है जो कि इंडिविजुअल है वो अनुसूचित जातियों एससी के लिए और अनुसूचित जनजातियों एसटी एसटी की महिलाओं के उत्थान हेतु कार्यरत रही हो। चौथा, महिला उत्थान के क्षेत्रों में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या फिर गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान जो है उसकी स्कीम्स जो है उनका लाभ जो है वो लक्षित वर्ग तक पहुँचाने में उल्लेखनीय योगदान रहा हो, मतलब लाभ दिलवाया हो। पांचवा, आवेदनकर्ता महिला की आयु 40 साल से ज़्यादा होनी चाहिए और अगर कोई संस्था है तो वो कम से कम चार वर्ष से ज़्यादा समय से पंजीकृत होनी चाहिए, रजिस्टर्ड होनी चाहिए। छठा, अगर ऑर्गेनाइजेशन है या महिला है वो समाज से फंड लेकर या फिर स्वयं के रिसोर्सेज से भी वो वंचित वर्ग के लिए एस सी एस टी के महिलाओं के लिए कार्य कर रही हो। तो ये पुरस्कार बेसिकली महिलाओं के लिए रहने वाला है और एन जी ओज या ऑर्गेनाइजेशंस के लिए रहने वाला है। अब जिला स्तर पर कैसे अप्लाई करना है, राज्य स्तर पर कैसे अप्लाई करना है, उसके बारे में हम जानने वाले हैं। यहाँ राज्य स्तर पर इक्यावन हज़ार रुपये और सर्टिफिकेट दिया जाएगा। अब एप्लीकेशन का प्रोसेस, पहले हम जिला स्तर देखेंगे। तो जिला स्तर पर आवेदन करना है वो फिलहाल डेट 28 फरवरी 2023 है। अगर आप ये वीडियो 28 फरवरी 2023 के बाद देख रहे हैं तो एक बार ये वेबसाइट ज़रूर चेक कर लीजिएगा, आपको आइडिया हो जाएगा कि लास्ट डेट इसकी 28 फरवरी है या बढ़ गई है। कई बार क्या होता है डेट्स बढ़ जाती हैं। तो आप ये जो फॉर्म है जो कि मैं अभी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, कहाँ आपको अवेलेबल हो जाएगा, उस वेबसाइट का लिंक और उसका जो पीडीएफ फॉर्मेट है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको अवेलेबल भी हो जाएगा। तो आगे या तो आप डाक द्वारा या खुद जाकर अपने ज़िले के जो सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग का ऑफिस है वहाँ जमा करवा सकते हैं। वेबसाइट इनकी S J dot Rajasthan dot gov dot in है और ये फॉर्म जो है वो आप चाहें तो अपने ज़िले के जिलाधिकारी, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के कार्यालय से भी प्राप्त कर सकते हैं। अब हम राज्य स्तर पर कैसे अप्लाई करना है उसके बारे में देखने वाले हैं। राज्य स्तर पर बेसिकली सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग G three oblique one Rajmahal residency क्षेत्र जयपुर के एड्रेस पर आपको दिनांक 28 फरवरी 2023 तक डाक द्वारा भेज देना है या खुद आकर भी आप दे सकते हैं। उसके साथ साथ में आप वेबसाइट से भी इस फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। लास्ट डेट अभी 28 फरवरी है, हो सकता है बाद में बढ़ जाए। दूरभाष नंबर दिए हुए हैं। अब हम जानने वाले हैं कि ये फॉर्म आपको कहाँ अवेलेबल होगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई वेबसाइट पर जब हम टच करते हैं तो हमारे सामने ये इंटरफेस ओपन होता है। इसके अंदर जो लेफ्ट हैंड साइड पे फिफ्थ ऑप्शन डाउनलोड्स ब्रैकेट में एक्ट्स रूल्स नोटिफिकेशन आ रहा है, हमें इसके ऊपर टच करना है। जब हम इस डाउनलोड्स वाले लिंक पर टच करते हैं तो हमारे सामने डाउनलोड्स पे टच करने के बाद हमारे सामने ये इंटरफेस ओपन होता है। इसके अंदर हमको नोटिफिकेशन जो सेकंड ऑप्शन आ रहा है उसके ऊपर टच करना है। टच करते ही हमारे सामने ये इंटरफेस ओपन होता है। हमको इस मोबाइल की स्क्रीन को स्क्रॉल करते हुए नीचे जाना है। अब यहाँ पर पॉइंट नंबर थ्री और पॉइंट नंबर फोर जो है वो इस के पीडीएफ से रिलेटेड होने वाला है। अब एक बार हम इन दोनों के पीडीएफ डाउनलोड कर लेते हैं। तो इन दोनों के पीडीएफ्स आप जब पॉइंट नंबर थ्री और फोर पे टच करते हो तो आपके मोबाइल में सेव हो जाते हैं। उस सेव हुए फॉर्म के अंदर आपको ये स्कीम जो है उनके बारे में डिटेल्स पता है। प्लीज़ पॉइंट नंबर तीन और पॉइंट नंबर चार को आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब ये डाउनलोड हम कर रहे हैं और हमारे सामने डाउनलोड करने पर ये ऑप्शन आता है, डाउनलोड हो चुका है। अब हम इसको ओपन करते हैं। ओपन करने पर हमारे सामने स्क्रीन ओपन होती है और यहाँ पर आप पूरी डिटेल्स जो है वो देख सकते हैं। ये पॉइंट नंबर जिला स्तरीय अम्बेडकर महिला कल्याण पुरस्कार है और नीचे जाने पर इस पीडीएफ के अंदर हमें सबसे पहले जो ऑप्शंस आते हैं वो अलग अलग फॉर्म कहते हैं। ये रहा जिला स्तरीय अम्बेडकर महिला कल्याण पुरस्कार दूसरे नंबर का। ऐसे ही आपको जब आप पॉइंट नंबर फोर को टच करोगे तो राज्य स्तरीय वाला पीडीएफ जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। उसे चेक करने पर आपको वहाँ ये फॉर्म अवेलेबल हो जाएगा। इसके पीडीएफ के लिंक्स जो हैं वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ये वीडियो कंप्लीट हो चुका है। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। जो कैंडिडेट्स या इंस्टीट्यूट्स या एनजीओज अप्लाई करने वाले हैं उनको best wishes. Thank you so much for watching.